साथियों, यहाँ पे हम एक डाटा एंट्री का गिग्स ओपन किए हुए हैं और इस गिग्स में आप देख सकते हैं कि जो कि बेसिक काम करने का यहाँ पे सत्रह सौ पचास रुपये लिया जा रहा है, वो भी तीन घंटे काम करके। और अगर स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ पे पाँच हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये लिया जा रहा है और प्रीमियम की बात करें दस हज़ार चार सौ छियानवे रुपये लिया जा रहा है। कितने घंटे? बीस घंटे काम करके। सो यहाँ पे अगर इसकी बात करें तो यह काम हो रहा है excel में, जो कि एक डाटा एंट्री ऑपरेटर करता है। तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि डाटा एंट्री में अगर हमको छोटे से पार्ट्स को भी ऑपरेट करने आ गया और बनाने आ गया कोई भी ऐसा सेल्स का डाटा, तो उससे हम अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे एक छोटा सा डाटा बनाए हुए हैं। इस प्रकार से हमको क्लाइंट से डाटा मिला हुआ है और इसमें देख सकते हैं ऑर्डर आईडी भी दिया हुआ है, डेट भी दिया हुआ है, क्वार्टर भी दिया हुआ है, नेम भी दिया हुआ है और कैटेगरी दिया हुआ है और सब कैटेगरी आइटम, यानी उस आइटम का सब कैटेगरी और कैटेगरी भी दिया हुआ है और क्वार्टर भी दिया हुआ है और price, total price according to city और कंट्री और रीजन यानी क्षेत्र के अकॉर्डिंग ये पूरा दिया हुआ है। अब क्लाइंट का रिक्वायरमेंट ये है कि यहाँ पे जो डाटा है हमको यहाँ पे सिर्फ एक क्लिक पे यहाँ पे हमको आइटम की सब कैटेगरी और कैटेगरी और प्राइस और क्वांटिटी भी दिखे, हम ज़्यादा डाटा देखना नहीं चाहते हैं, ये रिक्वायरमेंट है। अगर यही बनाने आ गया तो आप महीने के पंद्रह से बीस हज़ार रुपये कमा सकते हो, भी घर बैठे। जितना भी हम स्किल बता रहे हैं आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल रहा है, सब आप अपने घर पे बैठ के सिस्टम में बैठ के काम कर सकते हैं। तो ये जो प्लेलिस्ट चल रहा है वो बेसिक टू एडवांस excel का चल रहा है। इसी में यदि हमको लग रहा है कि नहीं ये टूल से, एक ही टूल से हम अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हैं, तो उस टूल्स का हम प्रूफ के साथ आपको बता रहे हैं। सो, यहाँ पे हमको एक डाटा मिला हुआ है क्लाइंट से, तो इसके अंदर हम आएंगे तो हमको पूरे सब कैटेगरी कैटेगरी जैसे आपको बताया है पूरा मिल जाएगा। तो ऐसा हमको बनाना है कि क्लाइंट को भी समझ में आ जाए और आसानी से वो काम भी हो जाए। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद कंट्रोल ए करना है। जैसे कंट्रोल ए करेंगे पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, और अगर बाहर क्लिक करके कंट्रोल ए करते हैं तो वो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। तो इससे अच्छा कि आपको अंदर ही क्लिक करना है, कंट्रोल ए कर देना है। इतना हो गया। उसके बाद इंसर्ट टैब में आ जाना है और यहाँ पे pivot table के जस्ट बगल में आपको टेबल मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ओके करना है। ओके जैसे क्लिक करेंगे यहाँ देखिए टेबल फॉर्मेट में बदल गया।
उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा पावर पिवोट का। पावर पिवोट अगर एक्टिव नहीं है तो यहाँ आप देखिए फाइल टैब में आके और यहाँ पे ऑप्शन में आके आपको यहाँ मिलेगा कस्टमाइज रिबन, इस पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे टॉप पे क्लिक करके आल टैब्स पे क्लिक करना है। आपको सबसे ऊपर यहाँ पे मिल जाएगा पावर पिवोट का ऑप्शन और इस पे क्लिक रहेगा तो आपको इसके अंदर भी मिल जाएगा, इसके अंदर सभी मिल जाएंगे टैब्स अगर रहेंगे तो। तो यहाँ देखिए आपको पावर पिवोट, पावर व्यू का ऑप्शन दे रहा है, पावर पिवोट का ऑप्शन दे रहा है। अगर ये एक्टिव नहीं रहेगा तो वहां से नहीं दिखेगा, यहाँ पे एक्टिव करके यहाँ पे कर दीजिएगा ओके, ऑटोमेटिक आपका ये ऑप्शन दिख जाएगा। तो इसके अंदर आना है वो छोटा सा काम करने के लिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ऐड टू डाटा मॉडल दिया हुआ है, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुलेगा। तो इतना होने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है डायग्राम व्यू पे। जैसे डायग्राम व्यू पे क्लिक करेंगे, अब इसको पकड़ के से खींच दीजिएगा। क्लाइंट का रिक्वायरमेंट ये है कि भैया हाँ क्वार्टर पे क्लिक करें तो कैटेगरी दिख जाए, उसके बाद सब कैटेगरी दिख जाए, उसके बाद आइटम कितना बेचा हुआ, कितने प्राइस का बेचा हुआ है, टोटल कितना है वो देखना है। तो बस यहाँ पे हम आके इस पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे क्वार्टर पे क्लिक करेंगे, राइट बटन क्लिक करके यहाँ पे क्रिएट हायरार्की। अब ये हायरार्की क्या होता है इसको भी जरा समझा देते हैं। यहाँ पे क्लिक किए, हायरार्की क्रिएट हो गया। सो होल्ड करते हैं, आपको हायरार्की समझाते हैं। देखिए जैसे हमारी कंट्री है, हमारे कंट्री के अंदर स्टेट है, स्टेट के अंदर हमारे डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट के अंदर ब्लॉक है, ब्लॉक के अंदर विलेज है, विलेज के अंदर हम लोग हैं। तो ये हमारा एक category, sub category, category, sub category बनते बनते हमारा लास्ट में हम लोग भी आए हैं। ये सब चीज़ें होती हैं। तो यही वो है, जैसे हमारा आइटम है तो वह आइटम कौन से कैटेगरी का है, कौन से सब कैटेगरी का है, कितना है, कौन से क्वांटिटी में, वो पूरा देखना है। तो ये हमारा हायरार्की होता है, उसी अकॉर्डिंग क्लाइंट का रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पे देखिए हमने कर दिया। इसके बाद हम यहाँ पे कैटेगरी चाहते हैं कि देखना, क्वार्टर पे क्लिक करते ही कैटेगरी दिखे, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्रिएट नहीं आना है, ऐड हायरार्की पे आना है और कर देना है हायरार्की वन, हो गया। फिर आपको सब कैटेगरी पे आना है, राइट बटन क्लिक करना है, ऐड हायरार्की क्लिक, इतना हो गया। फिर उसके बाद आइटम भी देखना है, इस पर क्लिक करके राइट बटन और आइए ऐड हायरार्की पे क्लिक करके फिर हमको क्वार्टर भी करना है, यहाँ पे क्वार्टर भी क्लिक करके यहाँ पे इस पर भी क्लिक करते हैं। प्राइस भी देखना है, प्राइस भी क्लिक करिए और यहाँ से देखिए ज़्यादा ज़्यादा बड़ा डाटा नहीं बन रहा है। फिर इसके बाद टोटल तो देख ही लेंगे, बस इतना हो गया। यहाँ देखिए pivot table है, pivot table पे क्लिक कर दीजिए, आपसे पूछेगा वहीं बनाना है या फिर कहीं नए सीट पे, तो वो हमको नए सीट बनाना है। यहाँ पे देखिए न्यू वर्क सीट लिखा हुआ है, क्लिक कर देंगे और इस प्रकार से आ जाएगा। देखिए टेबल वन के रूप में बन के आया है। इस हायरार्की को उठा के हम कर देंगे रो में क्लिक और आपको मिल जाएगा मोर फील्ड के ऊपर। यहाँ पे क्लिक करके टोटल भी देखना है ना, तो हम टोटल को उठा के वैल्यू में रख देंगे क्योंकि हमको वैल्यू देखना है। तो यहाँ देखिए दिख रहा है। अब इसके बाद हम आ जाएंगे analyze tab. Analyze tab के अंदर देखिए हमको अभी तक हमने आपको यहाँ तक pivot table नेम से लेके यहाँ पे फील्ड सेटिंग, इसके अंदर जितने भी ऑप्शन थे, यहाँ पे ऑप्शन थे, सभी को एक एक करके हम बताए हुए हैं। अगर आप हमारे पिछले वीडियो को नहीं देखे तो आप जाके देख लीजिए, प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा। और इसके बाद देखिए ये सब ऑप्शन भी थे, उसको भी पूरा कवर किए हैं। सो फिर इसके बाद आपको यहाँ मिल जाएंगे सभी ऑप्शन, इसके अंदर इसके अंदर एकदम आपको बेसिक से लेके बताए हुए हैं अच्छे से कि आपको समझ में आए और अपने काम को आगे बढ़ा सकें। ये सब वीडियो बना चुके हैं, आप देख लीजिएगा। फिलहाल में यहाँ पे हमारा ये फोकस है Drill Up Drill Down का, क्योंकि Drill Up Drill Down से ही हम इतना काम कर सकते हैं कि इससे अच्छा खासा डाटा एंट्री में हम काम पा सकते हैं और अच्छा खासा हम पैसे अर्न कर सकते हैं। और जो हमने आपको पेमेंट प्रूफ दिखाया था वो आपको मिलेगा फाइबर डॉट कॉम पे। अगर आप फाइबर डॉट कॉम पे अपना अकाउंट बनाते हैं तो वहां पे आप जाके अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं। सो, इसके बाद देखिए यहाँ पे आना है हमको, आने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है और drill down पे क्लिक करना है। जैसे drill down पे क्लिक करेंगे उसकी कैटेगरी दिख गई, कैटेगरी यानी जितने भी कैटेगरी के आइटम्स है सब दिख गया और उस कैटेगरी का सब कैटेगरी कितना है वहां पे क्लिक करते ही आपको तुरंत यहाँ पे मिल जाएगा। सब कैटेगरी हो गया। इतना होने के बाद फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है drill down पे, ऑटोमेटिक देखिए उसके आइटम्स आ गए और उसके आइटम्स में फिर क्लिक करेंगे तो कितना कितना सेल हुआ है वो भी आ गया और कितने प्राइस में हुआ देखिए वो भी दिखा दिया यहाँ पे। सो, हमको उतना बड़ा डाटा बनाने से अच्छा है कि इतने छोटे डाटा में देख ले, जो भी क्लाइंट है उस पर बस क्लिक करता जाएगा, ऑटोमेटिक उसको समझ में आ जाएगा कि हमको क्या देखना था। इसके बाद ड्रिल अप करेंगे तो वही आपको रिवर्स करके दे देगा। देखिए इस प्रकार से आपको सबसे पहले देखिए यहाँ पे कैटेगरी दिखाया, उसके बाद सब कैटेगरी, उसके बाद आइटम, उसके बाद आपको टोटल क्वांटिटी, उसके बाद टोटल प्राइस, उसके बाद आपको देख ही रहे हैं यहाँ पे कितना कितना हुआ। और उसको जस्ट अपोजिट करेंगे तो वहाँ पे पहले आपका मिलेगा आपको क्वांटिटी, उसके बाद आपको आइटम, उसके बाद सब कैटेगरी, उसके बाद कैटेगरी, उसके बाद क्वार्टर। तो इस प्रकार से हम ये भी काम करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं डाटा एंट्री में। तो बेसिक से लेके एडवांस सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आपको पूरी अच्छे से नॉलेज मिले, आप डाटा एंट्री ऑपरेटर बन सके।